जनपद मत्रा के थाना गोवर्धन छेत रिष्टेते गाउं में विवायता युगती के साथ सामुही दुषकर्म का मामला सामने आया है जिसको लेकर विवायता के पिता के द्वारा थाना गोवर्धन में लिखे तहरीर देकर मुकर्मा दर्ज कराया गया है युगती ने बताया कि जब वो सौच करने के लिए गई थी तबी तमंचे के बल पर दुशकर्म किया गया पीड़ता के पिता के द्वारा थाना गोवर्धन में तहरीर दे कर नियाय की गौहर लगाई गई विभायता के पिता के अनुसार उनकी पुत्री सौच करने के लिए गई थी तबी अचानक अडिंका रहने वाला विश्नु पुत्र रामबिर अपने दो अग्यात साथियों को ले कर आ गया और उसकी पुत्री को पीछे से गलप निया से पकड़ लिया उनमें से एक व्यक्ति के द्वारा पुत्री को तमंचा लगा कर दराय धंताया गया और जमीन पर गिरा कर उसके साथ दुश्कर्म किया गया इस गटना की सूचना यूप्ति के पिता के द्वारा ठाने में दी गई वहीं कुलिस ने मुकर्मा दर्ज करते हुए अव्योग्त विष्णू को हिरासत में ले लिया पिड़ता के अनुसारिये गटना सत्रे तारीक की शाम को करीब आठ बजे हुई क्या हुआ है क्या गटना गटिया आप साथ में है जोड से बोलो क्या हुआ है क्या हुआ है है ले टेंगर विए थी तो तीन अड़ी जाए थी जैए उसनों वहां पैपाई लिया और दो बाद गया थी यह डाटे लिए कपकी गटना है अब ने सुचना देदी साथ की जी बताया क्या कुछ हुआ क्या हुआ हुआ है कि अब कुछ अब को लोग थे दिसांग और अब करेंगे लिए लिए टाल कर लिए भी इन पर विश्तिकर गर कर देंगेए फ़र भी नोग आप अब करेंगे लिए लुट अब करेंगे लिए लोग लोग वग्ये अटापर दर्की ने कुछ समय के बाद में आई लग्य ते उनने वह नहीं बताया लग्यों के पापा ऐसे बात है अब कर दो लोग वाए दासी वज़ा से खते जी तो ने बारा शारा बारव दी बाता पड़ाने लिए अपने इस थाने तेरीर देदी इस तो यह तो रहाद आप आप लोग्यों कि अब कि अधाना कि कितने तारी गटना है कि अधाने अधाने कि कुछ मामला आए कि कौसे लेकर कुछ अथाने आई क्या हुआ है क्या हुआ है कौन गई थे का गई दी रेटिंग करने अच्छ फर पर कह दिया अधाने इसकी पखड़ा था अग्सक्त करता करने वाला है अच्छा आपने थाने में तरीड देदी सटना की क्या करें पुलिस क्या करें कुपतल साथ क्या करें